Adah Sharma एक भारतीय फिल्म टेलीविजन अभिनेत्री हैं, जिन्होंने अपनी कई फिल्मों से हिंदी पिक्चर में अपना नाम चमकाया है। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत हार्ट अटैक मूवी से वर्ष 2008 में की थी। इनका जन्म 11 मई उन्नीस सौ बानवे को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। हाल ही में रिलीज हुई द kerala story में इन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, इसलिए वे मीडिया के चर्चाओं में बनी हुई है। उन्होंने न केवल हिंदी फिल्मों में बल्कि तमिल और तेलुगु फिल्मों में भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। हिंदी सिनेमा में 1920, हीरोपंती, बागी 2, कमांडो आदि इनके प्रचलित फिल्मों में से एक है। एक भारतीय फिल्म और टीवी अभिनेत्री है जो Bollywood फिल्म्स में काम करती है। उन्होंने अपनी करियर को टेलीविजन से शुरू किया था और उन्होंने कई Bollywood फिल्मों में भी काम किया है। जन्म के बाद इन्होंने अपने परिवार के साथ ही अपना शुरुआती जीवन व्यतीत किया। अपनी प्रारंभिक शिक्षा मुंबई से प्राप्त करने के बाद इन्होंने एक्टिंग के फील्ड में अपने करियर बनाने की ठानी और वर्ष 2008 में हार्ट अटैक मूवी से Bollywood में डेब्यू किया। अदा के पिता का नाम अजीत शर्मा है और वे एक नौकरी पेशा सामान्य परिवार से हैं। Adah Sharma की माता का नाम नीरू शर्मा है एवं वे एक सामान्य घरेलू स्त्री है। इनके परिवार में इनका छोटा भाई भी है। अदा एक सामान्य हिंदू परिवार से हैं और शुरुआती दौर में इनके परिवार की आर्थिक स्थिति कुछ खास अच्छी नहीं थी। फिल्मी जगत में अपना नाम कमाने के बाद अदा ने सर्वप्रथम अपने परिवार को स्नेह और प्रेम दिया है, क्योंकि उनके करियर में सबसे बड़ा साथ उनके परिवार ने दिया। Adah Sharma ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत 2008 में तेलुगु फिल्म हार्ट अटैक के साथ की। हालांकि उनकी पहचान और मशहूरी उनकी दूसरी फिल्म 1920 से हुई, जो 2008 में रिलीज हुई। यह एक हॉरर फिल्म थी और आदा ने इसमें प्रमुख भूमिका निभाई थी और उन्हें क्रिटिक्स और दर्शकों की प्रशंसा मिली। यदि हम बात करें Adah Sharma के करियर की तो हम उनके पहली फिल्म हार्ट अटैक में उनका अभिनय नहीं भुला सकते। वर्ष 2009 में देवदासी नाम की मूवी में बेहद खूबसूरत अभिनय करके यह बात साबित की कि वे Bollywood और अन्य फिल्म जगत की एक महान अभिनेत्री है। हॉरर फिल्म में किया था। हालांकि उन्हें मुख्य रूप से पहचान और प्रसिद्धि उनकी दूसरी फिल्म 1920 इंच से मिली, जो कि वर्ष 2008 में ही रिलीज हुई थी।
यह उस समय की एक बेहद प्रचलित मूवी और हॉरर मूवी थी। इस मूवी में अदा ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। इसमें उनके किरदार का नाम लीजा था। केवल इतना ही नहीं, इन्होंने कई हिंदी, तेलुगु और तमिल फिल्मों में भी काम किया है। कुछ उनकी मशहूर फिल्में हैं सॉन्ग्स ऑफ वार और कॉन्फर्मेड। इन्होंने टेलीविज़न पर कुछ प्रमुख रोल भी निभाए हैं। उनमें से सबसे प्रचलित टेलीविज़न शो माया रहा है, जो कि 2018 की एक प्रचलित टेलीविज़न शो थी। आदा पूरे विश्व में अपने अद्वितीय अभिनय शैली के लिए पहचानी जाती है और उन्होंने अपने करियर में कई तरह के किरदारों को निभाकर अपने अभिनय का बहुत अच्छा सबूत दिया है। फिल्म 1920 ने उन्हें Bollywood में मशहूरी दिलाई और उन्हें सराहा गया उनके अद्वितीय अभिनय के लिए। आदा ने फिल्म हम है राही कार के के लिए तेलुगु सिनेमा अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री का अवार्ड जीता था। उन्होंने अपनी फिल्म के लिए फिल्मफेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री उम्मीदवारों में से एक रही थी। Adah Sharma ने अपनी अद्वितीय फिल्म सोलसाथी में प्रमुख भूमिका निभाकर सुर्खियों में रही। अब तक हमने उनकी मेहनत प्रतिभाओं प्रदर्शन की प्रतिष्ठा को केवल कम शब्दों में स्पष्ट किया है, परंतु अदा ने अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और उन फिल्मों में इन्हें काफी अधिक प्रशंसा मिली है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें।